Hello everyone, this is Savita Chauhan. Welcome to MBD Arya Model School, Class 9th, History Chapter 3, Nazism and the Rise of Hitler, Unit 2.2 and Part 2 Political Reconstruction. First part में हमने पढ़ा था इकोनॉमी को रीबिल्ड करने के लिए जेलरमर सैच ने क्या किया था। अब हम देखेंगे हिटलर ने अपनी फॉरेन पॉलिसी बनाई किस तरीके से और पॉलिटिकल में चेंज करा। जब एक कंट्री अपने रिलेशन दूसरे कंट्री के साथ बनाती है तो इसे हम कह सकते हैं कि एक फ़ॉरेन पॉलिसी होती है, यानी हम किसी के लिए, किसी दूसरी कंट्री के लिए प्रिंसिपल सेट करते हैं, रूल रेगुलेशन सेट करते हैं, जिससे कि हम दूसरी कंट्री के साथ स्ट्रॉन्ग रिलेशन बना सकें, तो उसे हम फॉरेन पॉलिसी कहते हैं। अब इस वीडियो में हम ये देखेंगे कि हिटलर ने किस तरीके से फॉरेन पॉलिसी बनाई। In foreign policy also Hitler acquired quick success, और उसने इसमें सक्सेस कैसे हासिल करी, क्योंकि उनके साथ जो इनजस्टिक हुआ था उसको इसने इसके थ्रू बदलने की कोशिश करी थी अपने देश को स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए, क्योंकि जो जो इनके साथ जर्मनी के साथ बहुत ज़्यादा हार्श ट्रीटी वर्सल्स में साइन हुई थी, उसी के इनजस्टिक का बदला लेना चाहते थे हिटलर। अब उन्होंने क्या करा, सबसे पहले उन्होंने करा he pulled out of the League of Nations in 1933। अब लीग ऑफ नेशंस क्या होती है, जैसे कि आज के टाइम में यूना, यूनाइटेड नेशन है, तो उस उसी टाइम पे एक ये लीग ऑफ नेशंस थी, इतनी स्ट्रॉन्ग तो नहीं थी लेकिन फिर भी थी। That means group of countries होती हैं जिसके अंदर रूल रेगुलेशन बनाए जाते हैं किसी भी पॉलिसी को लेके, ट्रेड को लेके या किसी भी काम को लेके, और उसको उसी सब कंट्रियों को फिर मिलके उसी के साथ पॉलिसी के अकॉर्डिंग काम करना चाहते हैं, करना पड़ता है। लेकिन सबसे पहले अब वो क्या कहते हैं हिटलर, पहले तो मुझे इस लीग से बाहर आना होगा, क्योंकि उन्हें लग रहा था कि मैं फ्री होकर काम नहीं कर पा रहा हूँ, इसके रूल रेगुलेशन मुझे फॉलो करने पड़ते हैं लीग के। तो इसीलिए सबसे पहले वो क्या अपने आप को जर्मन को इंडिपेंडेंट बनाने के लिए वो क्या करता है कि अब मैं किसी की नहीं सुनूंगा और अपनी किसी ऑर्गेनाइज का हम पार्ट नहीं है। तो सबसे पहले तो लीग से बाहर आता है, लीग ऑफ नेशन से 1933 में। एक्यूपाइड द, फिर सेकंड क्या करता है, occupied the Rhineland in 1936। Rhineland को दोबारा से रीऑक्यूपाई कर लेता है। जैसे कि आपने देखा नहीं था फ्रांस ने इस पर कब्जा कर लिया था राइनलैंड का जो रूर वाला एरिया है जहाँ पे कोयला पाया जाता है, इंडस्ट्री पाई जाती है, तो ये उसको वापस 1936 में वापस ले लेता है। ये इसका सेकंड काम है। अब थर्ड क्या करता है, integrated Austria and Germany in 1938। अब जर्मनी और ऑस्ट्रिया का इंटीग्रेटेड कर देता है, यानी एकीकरण करना, मिलाना कैसे करा, और एक स्लोगन के साथ, under the slogan one people one empire and one leader. That means Austria और जर्मनी का जो बॉर्डर शेयर होता था, पास पास थे, दोनों का कल्चर सेम था और स्पीकिंग भी बोली जाती थी, जर्मन स्पीकिंग भी बोली जाती थी दोनों उसमें। तो इसको देखकर ऑस्ट्रिया का और इसका इसने क्या कर दिया, एकीकरण करा, यानी इंटीग्रेट करा पास पास होने की वजह से, और इससे उसने अपनी पावर को इंक्रीज़ करा, एम्पायर को इंक्रीज़ करा, और इसने साफ बोल दिया कि भाई हमारी ये दोनों की कंट्री का एक ही स्लोगन रहेगा, हम एक ही लोग हैं, हमारा एक ही साम्राज्य और हम, हमारा एक ही लीडर है। 1938 में ऑस्ट्रिया को जर्मनी में मिला लिया। He then went on the wrest Germany speaking Sudetenland from from Czechoslovakia. He then went on, फिर वो आगे की साइड बढ़ता है और सुडेटनलैंड का पार्ट ले लेता है जो कि किसका है, चिको स्लोविया का ही पार्ट है। तो जो चिकोस्लोविया है उसमें से ये इसी सुडेटनलैंड पे अपना क्या कर लेता है, कब्जा कर लेता है, क्योंकि वहाँ पे भी बहुत सारे लोग जर्मनी बोलते हैं और जर्मनी बोलने के साथ, जर्मन बोलने के साथ साथ वो इन लोगों इसको पसंद भी करते हैं हिटलर को, तो ये इसको अच्छा सपोर्ट मिल जाता है, तो यहाँ पे भी अपना कब्जा कर लेता है। And gobbled up the entire country, और इस तरीके से वो धीरे धीरे पूरी कंट्री पे अपना कब्जा कर लेता है। In all of these he had the unspoken support of England which had considered the Versailles verdict too harsh. अब ये जो आप देख रहे हो, आप सोचोगे कि कोई कुछ क्यों नहीं बोल रहा था, क्योंकि जब सब ये सब देख रहे थे, बाहर की कंट्री क्यों नहीं बोल रही थी कि जब ये अपना कब्जा कर रहा है, तो जो जो दूसरी कंट्रीज़ थी वो इसलिए कुछ नहीं बोल रही थी, अनस्पोकन थी, यानी एक तरीके से कहा जाए तो सपोर्ट दे रही थी। क्यों दे रही थी? क्योंकि उनको लगता था जो वर्सल्स में इनके साथ निर्णय लिया गया था, वर्डिक्ट यानी निर्णय, वो बहुत बहुत ज़्यादा कठोर था, हार्श था, यानी जर्मनी के लिए। तो कोई बात नहीं, हिटलर अगर थोड़ा बहुत रिवेंज ले रहा है, बदला ले रहा है, तो कोई बात नहीं, आ, उसको लेने दो, क्योंकि जर्मनी के साथ गलत हुआ था। तो दूसरी कंट्री इसीलिए चुप थी, लाइका जैसे कि इंग्लैंड, इंग्लैंड भी सपोर्ट कर रही थी हिटलर का ही। लेकिन जब तक कि कोई सपोर्ट करता है, जब तक कि आप खुद भी देखो, जब तक कि आपके ऊपर बात नहीं आती, जब तक कि आप चुप होते हो, लेकिन कोई आपके ऊपर ही उंगली उठाने लगे या आपके ऊपर कोई बोलने लगे, तब जाके हमें रियलाइज़ होता है कि नहीं ये गलत है। तो अभी तक तो सब चुप ही थे और इसको सपोर्ट कर रहे थे। These quick success at home and abroad seem to reverse the destiny of the country. और इस तरीके से अब आप देख सकते हैं कि इनके जो हिटलर का विज़न था, जो सक्सेस थी, अब वो इंक्रीज़ होने लगी घर अपने मतलब जर्मनी देश में भी और अब्रॉड यानी बाहर के बाहर भी अब उसकी हर तरफ मतलब अब उदय उदय हो रहा था, मतलब सक्सेस ही सक्सेस उसको मिल रही थी चारों तरफ। लेकिन ये सक्सेस अब कैसे उसकी डाउनफॉल में चेंज हो जाती है और सेकेंड वर्ल्ड वॉर में कैसे होता है, वो अब हम देखेंगे कि किस तरीके से ऐसा इसने क्या करा कि वो अब अपने डाउनफॉल की साइड चला गया। वो नेक्स्ट वीडियो में हम पढ़ेंगे। Thank you.